हेलो गाइस, वेलकम बैक. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर साइंस आर्किटेक्चर, जो आपका कंप्यूटर सिस्टम आर्किटेक्चर सब्जेक्ट है, बीएससी फर्स्ट सेम या फर्स्ट ईयर में जो मेजर सब्जेक्ट है उसकी हम बात कर रहे हैं, इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। सो, वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि ये जो टॉपिक्स हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, दैट मीन्स आपको इनको स्किप नहीं करना है, बट सिर्फ इन तक ही सीमित नहीं करनी है अपनी पढ़ाई, आपको सब कुछ पढ़ना चाहिए, एटलीस्ट एक बार आपको सब कुछ पूरा सिलेबस पढ़ना चाहिए, ठीक है। चलिए तो हम बात कर लेते हैं अपना ये जो सब्जेक्ट है इसमें पाँच यूनिट्स हैं और ये 2022-23 के अकॉर्डिंग कुछ थोड़े बहुत माइनर चेंजेस हैं। तो इसमें यदि हम यूनिट वन की बात करें तो आपको सबसे पहले जो पता होना चाहिए वो है आपके कोड्स, जैसे बाइनरी, आपका ऑक्टल, हेक्साडेसिमल, ठीक है, ये वाले आपको पता होना चाहिए। कई बार आपको बाइनरी से ऑक्टल, हेक्साडेसिमल या हेक्साडेसिमल से डेसिमल कन्वर्ट करने के लिए पूछा जाता है, तो ये कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। देन है आपका एरर डिटेक्शन कोड, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डेटा टाइप्स, उसके बाद में अगर हम इसी में बात करें तो आपको कंप्यूटर, बेसिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन जो है, मतलब जो कंप्यूटर का इंटरनल डायग्राम होता है वो पता होना चाहिए, जिसमें उसके रजिस्टर्स और बसेस, मेमोरी सब आ जाती हैं, ठीक है। उसके बाद आपको के मैप पता होना चाहिए, ये जो लॉजिक गेट्स वाला लिखा हुआ है यहाँ पर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहले यूनिट में आप ये चीज़ें जो आपका कन्वर्जन है, नंबर सिस्टम है, वो कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम, दो, थर्ड चीज़ है आपकी लॉजिक गेट्स और के मैप जो आपको बताया होगा, बूलियन अलजेब्रा। ये दिखने में थोड़ा टफ लगता है लेकिन ये इजी ही है और कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। आपको इससे रिलेटेड वीडियोस हमारी प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे। देन अगर हम बात करें यूनिट टू की, तो यहाँ पे आपको ये जो सर्किट्स दिए हुए हैं ये पता होना चाहिए, ये सारे ऑलमोस्ट एडर सब्ट्रैक्टर, ठीक है। अगर आप इसमें से छोड़ भी रहे हो कुछ तो कुछ ऐसा पक्का पकड़ के रखो जो आपको अच्छे से पता हो, जैसे एडर सब्ट्रैक्टर आप कर सकते हो, मल्टीप्लेक्सर डी मल्टीप्लेक्सर भी टफ नहीं है, ठीक है। फ्लिप फ्लॉप्स भी पूछे जाते हैं, तो ये तीन भी अगर आप अच्छे से कर लोगे। उसके बाद में है आपके एड्रेसिंग मोड्स, कई बार एड्रेसिंग मोड्स पूछे जाते हैं, ठीक है, तो ये आप कर लो।
देन आपके जो माइक्रो ऑपरेशंस दिए हुए हैं, ये पता कर लो यूनिट टू में। थर्ड यूनिट की यदि हम बात करें, मैं फिर से कह रही हूँ, सिर्फ इतना ही नहीं पढ़ना है, पूरा पढ़ के जाना है, ठीक है। थर्ड यूनिट में अगर हम बात कर लें तो आपका जो माइक्रो प्रोसेसर है, इसमें जो पहला टॉपिक दिया हुआ है हार्डवायर्ड वर्सेस माइक्रो प्रोग्राम्ड, ये इंपॉर्टेंट है। रिस्क सिस्क जो हैं, ये वाले दोनों कंसेप्ट, इनके बीच में डिफ्रेंसिएशन पूछा जा सकता है। और ये जो आपका इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट है, ज़ीरो एड्रेस वन एड्रेस, ये पूछा जा सकता है। और जो नॉर्मल सिर्फ कंसेप्ट हैं, कंसेप्ट पूछे जा सकते हैं पाइपलाइनिंग के और पैरेललिज्म के, इनकी आपको डेफिनेशन और काम कैसे करते हैं ये पता होना चाहिए, ठीक है। फोर्थ यूनिट की यदि हम बात करें तो यहाँ आपको डीएमए ट्रांसफ़र पता होना चाहिए और जो आपकी मेमोरी हायरार्की है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यदि पांचवीं यूनिट में आ जाए हम तो आपका ये जो फ्लिप्स क्लासिफिकेशन है इसको कर लें यदि आप, और इंडियन कंट्रीब्यूशन जो है ये भी बहुत ज़रूरी है। आपको इंडियन साइंटिस्ट और उन्होंने क्या काम किया हुआ है ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। और सुपर कंप्यूटर्स के बारे में या जो पैरेलल कंप्यूटिंग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं अपने यहाँ पर, उसमें से आपको एटलीस्ट जैसे आप देखें तो पिछली बार आई थिंक परम पूछा था, यदि आप देख पाएँ पिछली बार का जो सिलेबस वो था पेपर, तो जो पूछा है उसमें उससे थोड़ा सा अलग यदि हम देखें तो उसको छोड़ के नेक्स्ट वाला कुछ देख लेना। कई बार चीज़ें रिपीट हो जाती हैं और कई बार नहीं भी होते हैं क्वेश्चंस रिपीट, पर आपको एक आइडिया लग जाता है कि इस तरीके से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो ये जो चिप्स लिखा हुआ है ये क्या है ये पता होना चाहिए। तो अगेन फिर कहूँगी कि आपको एटलीस्ट एक एक बार रीडिंग सभी की लगानी है। एंड ऑल द बेस्ट. जो आपको टॉपिक्स कहे हैं वो आपको बहुत अच्छे से करना है। काफ़ी सारे आपको हमारी प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, यदि नहीं हो तो आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं उन टॉपिक्स पर वीडियोस की। So thank you so much guys, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।